हेलो फ्रेंड्स वाइबन क्लाजिस में आपका स्वागत है आज हम जानेंगे राजी बोर्ड कट आफ के बारे में एलबी सीबीडीटू का कितना रह सकता है देखने से पहले प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करना ना भूले इससे आने वाला डिटिफिकिसन आपको सबसे पहले मिलें चलिए देखते हैं सबसे पहले में लोग बात कर लेते हैं आई ये बारे में का आई टी आई का कट आफ जनल का पचास से चौवन के बीच ओबी सी का चालिस से बावन के बीच सी का ब्यालिस से पैतालिस के बीच और एस्टी का चालिस से चावालिस के बीच रहने बाला है एक दो नमबर आगे पीजे हो सकता है चलिए देखते हैं अलपी का अलपी का झाल झाल दोस्तो एलपी का कट ओफ इतना ही रहेगा इससे कम या ज़्यादा हो सकता है एक दो नमबर तोकि एक सीट पर आठ गुना लड़कें बलाई जा रहे हैं जन्रल 38-52 के बीच, OPC 42-45 के भीच, SC 36-40 के भीच, ST 32-36 के भीच रहने वाला हैं. अब बात कर लेते हैं PCM की प्रेंड्स, PCM के कटफ थोड़ा सा हाई रहने वाला है, क्योंकि इसमें बिकैंसी भी कमी थी, चलिए देखते हैं, जन्रल 66-70 के बीच, OBC 64-68 के बीच, SC 62-65 के बीच, ST 56-60 के बीच रहने वाला हैं, एक दो नमबर दोस्त आगे पीछे हो सकता है, आपको यह मेरा वीडियो अच्छे लगाओ तो प्लीज सस्क्राइब करें और लाइक करना ना भूलें, धन्यवाद,